हेलो दोस्तों, डिफेंस सेक्टर का psu bharat electronics या BEL, उसके बारे में दोस्तों बात करेंगे। अभी एक लार्ज कैप कंपनी बन गई है bharat electronics और सेकंड interim dividend लेकर आ रही है, उसके बारे में सबसे पहले हम समझ लेते हैं। नोट करके रखिए, मार्च 17 जो कि गुरुवार का दिन है, जिस दिन bharat electronics अपना सेकंड interim dividend जो है डिक्लेयर करने वाले हैं। सेकंड क्यों? क्योंकि पहला जो डिविडेंड था, फर्स्ट interim dividend, अभी फरवरी में ही उन्होंने डेढ़ रुपए का, एक रुपया पचास पैसे का उन्होंने डिक्लेयर किया था। तो जब हम डिविडेंड की बात कर रहे हैं तो डिविडेंड हिस्ट्री, जो रिसेंट डिविडेंड हिस्ट्री है कैसी रही है bharat electronics की, वो भी एक बार देख लेते हैं। तो देखिए, अभी ही बिल्कुल 9 फरवरी को एक्स डिविडेंड डेट थी, डेढ़ रुपए का डिविडेंड। तो ये तो ऑलरेडी शेयर होल्डर्स को इस, इस फाइनेंशियल ईयर के लिए ये रहा। अब हमको पता चलेगा 17 तारीख को क्या दूसरा डिविडेंड आ रहा है। अब देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट, हम पिछला फाइनेंशियल ईयर देखते हैं अगर, तो 3 बार डिविडेंड आया था। आप देखिए फरवरी 8 को वन रुपीज फोर्टी, फिर मार्च को लगभग इसी टाइम में वन रुपीज फोर्टी और फिर वन रुपीज ट्वेंटी। मतलब अगर आप, अ, तीनों को अगर मिला देते हैं तो 4 रुपए का डिविडेंड होता है। तो स्टॉक प्राइस अगर आप देखेंगे 215 रुपए के आसपास है, तो अप्रोक्सीमेटली कुछ 2% के आसपास की यील्ड बनती है, जो कि बहुत ज्यादा नहीं है, लेकिन एक कॉन्सिस्टेंटली डिविडेंड, अ, BEL का आता रहता है। अब देखिए 2020 का अगर आप फाइनेंशियल ईयर देखें, 19-20 का इनफैक्ट आप देखें तो 2 बार डिविडेंड आया था, बट ये कोविड वाला जो बाद में डिस्ट्रप्शन वाला साल था, तो टोटल आप डिविडेंड अगर आप देखेंगे तो टू रुपीज एटी पैसा का डिविडेंड था। एक बार फरवरी में आया, एक बार सितंबर में आया। तो इस बार कितना डिविडेंड रहता है अगर हम बिल्कुल लेटेस्ट डेटा देखें तो देखिए पिछले साल फरवरी वन रुपीज फोर्टी था, इस बार वन रुपीज फिफ्टी है। और पिछले साल मार्च में वन रुपीज फोर्टी था, तो इस बार कितना होगा, ज्यादा होगा, कम होगा, तो जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। अगर आप bharat electronics को, अ, जो डिविडेंड है उस पर अगर आप ट्रैक करते हैं, अगर आप इंटरेस्टेड है। अब BEL की बात चल रही है तो और ज्यादा समझते हैं। तो क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स आपके सामने लाया हूं, जो कि दिसंबर महीने के रिजल्ट थे। तो इनकम आप देख रहे हैं थ्री, थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड करोड़ के पास की इनकम थी और एबिटा 822 करोड़ का था और एक स्ट्रॉन्ग मार्जिन्स थे। प्रॉफिट्स अगर आप देखेंगे 583 करोड़ के यहां पर, अ, प्रॉफिट्स थे, जो कि एक स्ट्रॉन्ग मार्जिन्स एटलीस्ट बताता है। एबिटा स्ट्रॉन्ग रहा है, मार्जिन्स इनफैक्ट बढ़े हैं, इनकम और ज्यादा एक्सपेक्ट किया जा रहा था, लेकिन एबिटा अच्छा रहा है, तो कहीं ना कहीं मार्जिन्स को उन्होंने बचा के रखा है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो रिजल्ट्स फ्लैट रहे थे जब आप क्वार्टर थ्री से क्वार्टर थ्री, अ, क्वार्टर टू से क्वार्टर थ्री को कंपेयर करते हैं bharat electronics। अब भविष्य में बिजनेस पर क्या है तो देखिए डिफेंस सेक्टर की कंपनी है, अ, डिफेंस के जो इलेक्ट्रॉनिक्स के जो सामान है, जो आर्मी को, नेवी को, एयरफोर्स को जरूरत होती है, तो वो इंपॉर्टेंट जो, जो भी, अ, इक्विपमेंट्स हैं वो bharat electronics बनाती है। तो एक स्ट्रेटेजिक लेवल पर अगर आप देखेंगे तो इंपॉर्टेंट कंपनी हो जाती है। अगर आप देखेंगे फिलहाल चूंकि ये बिजनेस है, defence sector में ऑर्डर्स मिलने का, तो 56,000 करोड़ से ऊपर की ऑर्डर बुक है। तो ये इंपॉर्टेंट रहता है। तो ऑर्डर बुक जितनी स्ट्रांग रहे उतना मजबूत है, क्योंकि ये क्या है कि अगले तीन चार साल के लिए एक बड़ी विजिबिलिटी दे सकती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। क्वार्टर थ्री में 5,600 करोड़ के ऑर्डर्स उनको मिले थे और एक्सपेक्टेड है क्वार्टर फोर में भी तीन हजार चार हजार करोड़ के ऑर्डर्स मिले। मार्जिन्स जो हमने देखा 20 से 22 परसेंट है, ये एक्सपेक्टेड है कि ये मेंटेन कर सके, अभी फिलहाल उसके आसपास मेंटेन कर रहे हैं, जो कि एक स्ट्रॉन्ग मार्जिन bharat electronics की तरफ से आ रहे हैं। तो रेवेन्यू विजिबिलिटी मध्यम टर्म में आप देखेंगे मजबूत है। और defence sector है, वहां पर इंडिजिनाइजेशन की बात हो रही है कि गवर्नमेंट के ज्यादा से ज्यादा ऑर्डर्स जो है भारत की कंपनियों को मिले, तो यहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स रिलेटेड अगर ऑर्डर्स मिलते हैं तो भारत की कंपनी है, डिफेंस की psu कंपनी है, तो BEL की संभावना ज्यादा हो जाती है। अब डिफेंस की तो बात है ही, लेकिन डिफेंस से बाहर नॉन डिफेंस, देखिए देखिए आप, आप वोटिंग करते हैं, वोटिंग में ईवीएम होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, तो BEL उसमें से बहुत सारे सप्लायर्स में एक इंपॉर्टेंट सप्लायर है। ई मोबिलिटी, आजकल चार्जिंग स्टेशन की बात हो रही है तो कुछ जगह में उन्होंने चार्जिंग स्टेशन भी रखे हैं, तो ये सब नॉन डिफेंस के भी उनके काम है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बिजनेस है। तो लगभग 10% की ऑर्डर बुक है, तो अपने आप को वो डाइवर्सिफाई भी कर रहे हैं, डिफेंस और नॉन डिफेंस में भी कर रहे हैं। तो ये किस हिसाब से प्ले आउट होगा हमको अगले कुछ सालों में पता चलेगा। जल्दी से आपको मैं बता दूं कंपनी के बारे में, बावन हजार करोड़ का मार्केट कैप, और इनफैक्ट ये वीडियो समझ लीजिए मैं 2022 मार्च में नहीं बना रहा होता, 2021 दिसंबर में बना रहा होता या उससे पहले बना रहा होता, तो मैं कहता कि ये एक मिड कैप कंपनी है, लेकिन अब नहीं, अब ये एक लार्ज कैप कंपनी बन चुकी है bharat electronics। तो बिल्कुल जो लेटेस्ट जो डेटा आए हैं उसके हिसाब से अभी स्टॉक प्राइस 215 के आसपास है, डिविडेंड यील्ड लगभग 2% के आसपास आपको देखने को मिलेगी। जो हमने आरओसी और आरओई की बात करी तो बहुत ही स्ट्रांग है, और bharat electronics को एक और चीज स्ट्रांग बनाती है, बिल्कुल जीरो डेट, कंपनी का डेट नहीं है, आरओई मजबूत है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड मजबूत है। तो ये सब कुछ फंडामेंटल स्ट्रांग आंकड़े हैं। और कुछ स्ट्रांग आंकड़े आप देख सकते हैं, सेल्स ग्रोथ लगभग 14% हुई है, प्रॉफिट ग्रोथ लगभग 9% से ऊपर की हुई है। तो ये एक स्टेडी ग्रोथ भी कर रहा है, मार्जिन्स भी स्ट्रांग है। आपको जो मैं ऑपरेटिंग मार्जिन्स बता रहा था 20 से 22%, तो उसके आसपास ही है और इसके आसपास ही रहने की उम्मीद है। तो ओवरऑल आप देखेंगे तो ये सब कुछ ग्रीन फ्लैग्स हैं कंपनी के बारे में जब हम बात कर रहे हैं। बट मार्केट किस हिसाब से इसको एक प्राइस देता है वो फिर मार्केट के ऊपर है। तो ये सब कुछ पॉजिटिव है, लेकिन defence sector है, defence sector में ऑर्डर्स कितना मिलता है उस पर बहुत हद तक बिजनेस है। तो कल अगर गवर्नमेंट का टैक्स कलेक्शन कम हुआ या फिर गवर्नमेंट ने डिफेंस पर ऑर्डर्स कम देना शुरू कर दिया, खर्चा कम करना कर, करना शुरू कर दिया, तो फिर बिजनेस पर एक नेगेटिव इफेक्ट पड़ सकता है। फिलहाल पांच साल का सीएजीआर अगर आप रेवेन्यू देखेंगे थर्टीन परसेंट के आसपास है। प्रॉफिट्स भी यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर बढ़ा है। मार्जिन्स अभी तक उन्होंने 21-22 परसेंट के आसपास मेंटेन रखे हुए हैं। ये सब कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं। आप आरओसी और आरओई ट्रेंड भी अगर आप देखेंगे तो फाइनेंशियल ईयर 22 में रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, ये आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज की रिपोर्ट है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 26 परसेंट माना जा रहा है और आरओई 19 परसेंट। तो ये सब कुछ स्ट्रॉन्ग आंकड़े हैं जो कि bharat electronics से रिलेटेड है दोस्तों। तो आप जरूर बताइए bharat electronics पर आपकी क्या राय है, defence sector पर आपकी क्या राय है, आप क्या इस सेक्टर को मजबूत लॉन्ग टर्म का सेक्टर मानते हैं या नहीं मानते हैं, जरूर कमेंट सेक्शन में बताइए। बाकी मार्च 17 का वेट करते हैं जिस दिन दूसरा interim dividend BEL की तरफ से आने वाला है, डिक्लेयर होने वाला है दोस्तों। धन्यवाद आपके समय के लिए। Thank you.